नमस्कार एब्रीवन अमिद है आप लोग सब अपने घरों में सुरच्चीत होंगे और अच्चे से पढ़ाई कर रहे हूं कर रहे हैं न चलिए तो आज हम लोग पाठ नौ पाठ नौ गुडिया घर की सेर का सब दर्द से सुरू करेंगे चेप्टर हम लोग समझ लिये थे पूरा कठिन सब्द लिख लिए थे आप लोग नोट्बुक में लिख लिए थे कठिन सब्द अब आगे सब्दार्थ से सुरू करेंगे तो अब इस पार्ट का सब्दार्थ से सुरू करेंगे सहेली सक्खी सहेली जो लड़की होती है उसकी जो फ्रेंड होती है उसको सहेली और सक्खी जो लड़का होता है दोस्त सक्खा बंदू तो यह लड़की है इसलिए सहेली और सक्खी मार्ग मार्ग का अर्थ हुआ रास्ता पत मार्ग रास्ता ये सारे एक ही सब्द है दिवस दिन दिन को हम दिवस भी कह सकते है विदेशी विदेशी का अर्थ क्या हो गया दूसरे देश की जो अपने देश से बाहर का हो जैसे हम किस देश में रहते हैं पताईए हम किस देश में रहते हैं भारत, हिंदुस्तान है ना तो ये हमारे देश का ना होके ये हमारे देश से बाहर का दूसरे मुल्क का दूसरे देश का है, तो ये विदेशी कहलाएंगे, रोचक, रोचक मतला मनो रंजक, मन भावक, ठीक, रोचक जो हमें अच्छा लगे, मनो रंजक, काटूनिस्ट, काटून तो पता ही होगा, काटून, आप लोग देखते हो, ना टीवी में, काटून, अपना अपना फैबरेट काटून, तो काटूनिस्ट, जो बनाता है, व्यंगे चित्र का, काटूनिस्ट, जो इन काटूनों को बनाता है, जैसे फिल्में बनती है, वैसे ये काटून बनाते है, काटून कलाकार के द्वारा, चित्र दालकर और बनाते है, गुडिया घर गुडियों का घर जहां बहुत सारी गुडिया रखा रहे वहां गुडिया घर गुडियों का घर बाल बाल का मतलब यहां बालक बाल का मतलब बालक फिर है ओफिस का मतलब क्या हो गया कारियाले जैसे आपके पापा जहां काम करने जाते हैं ओफिस तो ओफिस को हिंदी में कारियाले दफतर कहते हैं कारियाले काम का आले आले मतलब घर कारियाले कारियाले का संदी विछेद क्या हो जाएगा कारियाले पलस आले कार ये मतलब काम आले का मतलब हो गया घर तो जहां काम किया जाता है ओफिस ओफिस क्या हो गया अंग्रेजी सर्द तेकि हम एक बार जब व्याकरन पढ़ा रहे थे तो I think chapter 2 और 3 3 हो गसा है उसमें वर्नो को पढ़े थे ओ जिसमें चंद्र बिंदू नहीं होता है सिर्फ ऐसे चंद्र ही होता है उसमें बिंदू नहीं लगा होता है वो सारे अंग्रेजी वाले सब्द होते हैं तो देखिए ओफिस ओफिस भी अंग्रेजी वाला सब्द है इसलिए सिर्फ ओ इसमें चंद्र बिंदू नहीं है ना तो बिंदू है यह सिम चंद्र है दरावना दरावना का मतलब भयानक जिसे देखकर कोई भी डर जाए दरावना भयानक क्लिनिक अस्पताल ठीक है जब हमारी तबेत थोड़ी खराब होती है जब हम सीख हो जाते हैं तो हम कहां जाते हैं अस्पताल डॉक्टर के क्लिनिक में डॉक्टर जहां बैठते हैं उसे क्लिनिक कहते हैं अस्पताल ठीक है तो आपको यह हिंदी सब्द भी समझने हैं बहुत ऐसे सब्द है जो अंग्रेजी में तो हमें पता होता है लेकिन हिंदी में नहीं पता होता है तो क्लीनिक, क्लीनिक भी अंग्रेजी सब्द हो गए इसको हिंदी में अस्पताल ठीक है? चलिए अब हम पेज नमबर 6969 में जाएंगे पेज नमबर 6969 अब हम इसमें क्या है? पेज नमबर 69 में देखिए जो ये ग्रीन कलर का एरो बना हुआ है उसमें क्या लिखा है? आएंगे बात चीत करें ये प्रशन उत्तर है आपको बोलने का प्रेक्टिस करना हुआ है क्वा में गुन गुन की सहेली किस दिन गुडिया घर खोनने गई थी बताईए गुन गुन की सहेली किस दिन गुडिया घर गुणने गई थी इसका अंसर किसी को पता है? गुन गुन की सहेली किस दिन गई थी? कब गई थी? रविवार को ठीक है? अब है ख बाल दिवस किस दिन मनाया जाता है बाल दिवस कब मनाते? बाल दिवस का अर्थ क्या हूँ? चिल्डरंस टे यूँ मनाते है न तो चिल्डरंस टे का बाता है 14th नवंबर को 14 नवंबर ठीक है बाल दिवस कम मनाया जाता है तो कैसे लिखोगे बाल दिवस 14 नवंबर को मनाया जाता है ठीक है अब गः गुनगुन को क्या देखकर मज़ा आया गुनगुन को क्या देखकर मज़ा आया गुनगुन को गुडिया घर देखकर मज़ा आया ठीक है तो ये हो गया हमारा सौट कोश्चन अंसर ये तीन हमारे सौट कोश्चन अंसर होगे अब जो परपल कलर का है एरो बना हुआ उसमें अब लिखा जाए इसका इसका कोश्चन नमबर वन क्या है सही उत्तर के सामने सही का निसान लगाईए को गुडिया घर के बारे में किसने बताया गुडिया घर के बारे में किसने बताया पहला है ममी ने दूसरा पापा ने तीसरा सहेली ने किसने बताया था सहेली ने उसकी फ्रेंड ने गुनगुन की फ्रेंड सहेली फिर खा में है गुनगुन कितनी बजे गुडिया घर पहुँच गई थी लगभग नो बजे दूसरा लगभग दस बजे तीसरा लगभग बारह बजे तो इन तीनों में कौन सांसर राइट होगा बताये गुनगुन कितने बजे पहुच गई थी गुडिया घर लगभग तस बजे तो इसमें टिक लगाना है आप जब भी वीडियो देखे तो अपनी टेक्स्ट्बूक अपने साथ रखे ठेके क्योंकि ये जो छोटे-छोटे वर्क है छोटे-छोटे काम है वो तो आप साथ-साथ कर सकते हैं अब है इन प्रस्णों के उत्तर लिखिए तो इसे मैं आज नहीं करवा रही हूँ इसे अगले क्लास में करवाऊंगा ठीक है तो हम लोग पेज को पलटते हैं पेज को पलटते हैं कोस्टेन अंसर को भी छोड़ दीज़ें देखिए कोस्टन नमबर थ्री थ्री में क्या है सही कथन पर स्माइली हस्ता हुआ चहरा तथा गलत कथन पर उदास चहरा बनाईए ठीक है यहां पर स्माइली फेस यहां सेड वाला फेस बनाईए पर का में है गुनगुन को बहुत दिनों बाद नानी की याद आई गुनगुन को बहुत तिनों बाद नानी की याद आई ये सही है अगर कथन सही है ये वाक्य जो कहा गया है वो सही है तो आपको स्माइली बनाना है कै थे ख क कहमें सभी गुडिया जैं इस अगरी गुडिया नहीं पडिएंगे गुडिया मतलब एक सिंगल गुडिया ये मतलब बहुत सारे कि इस अगरी जरल्क lesson किसी भी थे कुछ-कुछ तो यह सेड़ वाला फोस बड़ा। फिर गव में है। गुडिया घर बनाने में चाचा नेहरू ने सहयोग किया था। क्या यह कथन सही है। यह जो वाक्य कहा गया है। क्या यह सही है। यह तो हम इसमाइली बनाएंगे। ठीक है। फिर घर में हैं। गुणगुण ने नानी से मिठाई मंगवाई। क्या यह सही है। नहीं। यह कथन गलत है। तो सैड़ वाला फेस बनाएंगे। तो पहला इसमाइली फिर सैड फिर सैड फिर सैड फिर सैड। ठीक है। अब है भासा ग्यान। अब है भासा ग्यान। इसमें हम लेंग्वेज स्किल के बारे में पढ़ते हैं। इसमें कोश्चन वन है। एक सब्द का अनेक सब्द लिखे। एक सब्द का अनेक कहने का अर्थ क्या हुआ। एक वचन और बहु वचन। एक मतलब एक वचन अनेक मतलब बहु वचन। आपको इन सब छोटी छोटी जो बाते में बताती हैं। उसे याद रखना है। अगर आपको कहीं लिखा दिखे। एक सब्द का अनेक सब्द लिखे। तो आपको इस समझ जाना है कि एक मतलब एक वचन अनेक मतलब बहु वचन। को में है गुडिया गुडिया का बहुवचन क्या हो जाएगा गुडिया लेकि उचारन में अंतर है गुडिया गुडिया यहां में यहां चंद्रबिंदु लगा है तो चंद्रबिंदु को उचारिन करना है गुडिया गुडिया साधी साधिया अच्छा एक चीज़ और ध्यान देना मैं बार-बार आप लोगों को समझाती हूँ कि जब भी यहाँ पर बड़ी एकी मात्रा हो एक वचन में तो वो बहु वचन में आकर छोटी एकी मात्रा हो जाती है यहाँ पर देखिए यह छोटी एकी मात्रा थी तो यह सेम है लेकिन जैसे ही बड़ी एकी मात्रा आजाएगी वो बहु वचन में आकर छोटी एकी मात्रा हो जाएगी आपको यह छोटी छोटी बाते जो हैं ध्यान में रखिएगा तो कभी आपका गलत नहीं है साधी साधिया यहाँ भी जाके उपर चंद्रविंदू और दा में छोटी की मात्रा इधर बड़ी की मात्रा है लेकिन यहाँ आकर छोटी की मात्रा हो जाए ठीक है सहेली सहेलिया सहेली मतलब एक सहेलिया सहेलिया, बहुत सारी सहेलिया, छुट्टी, छुट्टिया, छुट्टी, छुट्टिया, तो ये हो गया अमारा एक वचनों, बहु वचनों, तो आज हम लोग आज हम लोग यहां तक करते हैं, पेज नमबर 7070 तर, इसके बीच में एक कोश्चन नमबर टू, जो लॉंग कोश्चन अंसर है, वो रिमेनिंग है, वो हम लोग अगले क्लास में पढ़ेंगे, तो अब आज का होमवर्ग क्या हो जाएगा आपका, हमारा आज का होमवर्ग हो जाएगा, इधर तो आप लोग देखिए, यहां से देखकर टेक्स्ट बूप में क्लास वर्ग का सारा लिख लिजएगा, इसमाइली बनाना करना, यह तो सब कर लिजएगा, लेकिन आज का होमवर्ग है, हमारा पीछे का पेज, यह सब दर्थ, यह जो सब दर्थ है, यह आज का होमवर्ग है, आपका कहां लिखना है, नोटबुक में, कहां लिखना है, नोटबुक में, और एक और होमवर्ग क्या हो जाएगा, यह स्मॉल कोश्चान अंसर जो है, यह हमारा कोश्चन अंसर, तो आज का दो होमवर्ग है, हमारा सब दर्थ और स्वर्ट कोश्चन अंसर, तो सब दर्थ आप पहले हेडिंग डालेंगे, नोटबुक में, फिर उसके नीचे सब दर्थ यह से हेडिंग डालेंगे, फिर उसके नीचे प्रस्ण उत्तर, तो आपको प्रस्ण लिखना है पहले पूरा, गुनगुन की सहेली किस दिन गुडिया घर घूमने गई थी, फिर उत्तर, तो आप कैसे लिखोगे, गुनगुन की सहेली रवी वार को गुडिया घर घूमने गई थी, ऐसे लिखना है, खावट में आपको नोट्बुक में लिखना है, ताकि आपकी नोट्बुक देखने में सुन्दर लगे होगे, ठीक है, तो आज का कितना हो उमर्ख है आपका, दो, ओके, एक सब्दार, एक सौट अंसर पूश्चन, चलिए, धन्यवा, नमस्कार, अपलोचे से घर में बढ़ाए की जीए,